नमस्कार दोस्तों स्वागा थे आप सभी का आपके अपने चैनल सौट एंड गुरू जी में आज की वीडियो में फिर से हम सौसब्द प्रतिमिनट की गती से रामधारी गुपता जी घंडे के सीरीज को आगे बढ़ाते हुए सभी लोग वीडियो को लाइक कर दीजे डिक्टेशन स्टार्ट हो जाएगी पाउन सेकंड के बाद रेडी स्टार्ट हमने परियाप्त विचार विमर्ष और सोचने समझने के बाद यह निश्चे किया कि हमें किस परकार का योजना आयोग बनाना चाहिए और आयोग को किस धंग से काम करना चाहिए योजना आयोग में निर्दली स्वतंत्र विचारों वाले और गैर राजनेतिक विशेशग होते हैं लेकिन वे पूरी तरह से योजना के लिए जिम्मेदार नहीं होते योजना का निर्मान प्रतेक राज्य के विभिन इस्तरों के लोगों के साथ अनेक विचार विनीमयों के आधार पर होता है और अंततह उसे अंतिम रूप देने के लिए राश्ट्री विकास परिशद में प्रस्तुत किया जाता है जिसके अंतरगत सभी मुख्यमंत्री होते हैं जिनमें अनेक अन्य दलों के होते हैं वे मिल बैठ कर अपने विचार व्यक्त करते हैं यह ठीक है कि इन बैठकों में मतभेद भी होता है जो सामान नितह योजना के तरीकों को लेकर नहीं बलकि अधिकांश्तह इस पर होता है कि किस राज्य को कितना पैसा मिलना चाहिए हम जानते हैं कि हमारा कोई भी ऐसा कारिकरम नहीं है जो हमारी पूरी जनसंख्या की आवशक्ता के लिए पर्याप्त हो सभी समय उपलब्द साधनों और जनता की आवशक्ता के बीच सामन जस्य के लिए प्रयास करना होता है यह सोचना होता है कि क्या किया जाना चाहिए अथवा एक दूसरे छेत्र के लिए क्या किया जाना चाहिए कुल मिलाकर यह योजना अगले चार वर्षों के लिए प्रगति का घोचना पत्र है हमें कुछ अनुमान है महोदय यद्यपी योजना के अंतिम रूप पर यह आपचारिक बहस अब हो रही है हमने योजना के प्रारूप के बारे में काफी ब्योरेवार विचार किया था एक माननी सदस्य ने कहा है कि योजना से ऐसा नहीं लगता कि कामों को निप्टाने में तत्परता जरूरी है मैं समझती हूँ कि योजना के प्रारूप और उसके अंतिम रूप में यही अंतर है अंतिम रूप में हमने तातका लिखता पर जोर दिया है जिसका प्रमान यह है कि उसमें आज की प्रमुख समस्याओं की पहचान की गई है जैसे बेरोजगारी या छेत्री असंतुलन अथवा अन्य ऐसी ही बातें इन में से कुछ समस्याओं के समाधान में कोई विलंब नहीं होना चाहिए और उन्हें तक्काल दिढ़निश्चे के साथ हल किया जाना चाहिए लेकिन कुछ परिस्थितियां ऐसी होती हैं जिनमें हमें काम करना होता है कुछ मान्य तरीके हुआ करते हैं इन में से एक है लोगतंत्री प्रक्रिया बहुत से लोग चाहते हैं कि हम कई काम एक साथ करें और इन में से कुछ के बारे में हम सहमत भी हैं कि वे सही काम हैं लेकिन हम लोगतंत्री प्रक्रिया के प्रती वचन बद्ध हैं हम जनता की राय से काम करने के लिए प्रतिबद्ध हैं हमें आधिकारिक जनता और पार्टियों को अपने साथ लेकर आगे बढ़ना है अगर इससे हमारी गतिक कुछ धीमी भी रहती है तो भी हमारी प्रक्रिया को बल मिलता है और हम जो भी काम हाथ में लेते हैं उसे बल मिलता है दूसरा तरीका मिस्रित अर्थ विवस्था का है जिससे शायद कुछ लोग सहमत नहीं है लेकिन जिसे हमने अपने लिए निर्धारित किया है ऐसी अर्थ विवस्था की अनेक तुटियां भी होती है लेकिन हमारे देश में आज जो परिस्थिती है उसमें हमारी सरकार, हमारे पूर्व वर्तियों और आज के सहयोगियों ने यह अनुभों किया कि हमें इस तरीके को अपना कर चलना चाहिए मिस्रित अर्थ विवस्था का अर्थ मेरी समझ से यह नहीं है कि कुछ समर्द परिवारों को इसका लाब मिलता रहे क्रिशी या लगु उद्धयोग जैसे अनेक छेतर कमजोर वर्गों के लाब के लिए निजी छेतर में रखे गए हैं और हमारी मिस्रित अर्थ विवस्था के अंतरगत अपने लिए लोगों को अनेक कारिक्रम अपने हाथ में लेने के अलावा उनमें अपने लिए काम करना चाहिए मुझे मालूम है कि स्वाधिन्ता के तुरंत बाद जो स्थिती उत्पन हुई थी उसका कुछ परिवारों गुरुपों व्यावसाईक घरानों ने निजी स्वार्थ के लिए लाब उठाया महोदे हम सभी इस बात के शिकार हो जाते हैं कि अपने दलगत स्वार्थ में आकर गलत काम कर बैठते हैं कभी भाशा और कभी किसी प्रदेश के स्वार्थ में ऐसे प्रश्न उठते हैं जो हमारे राष्ट्र की एकता को कमजोर करते हैं अभी एक माननी सदस्य ने यह प्रश्न उठाया और आरोप लगाया कि भारत सरकार कुछ प्रदेशों के साथ इंसाफ नहीं करती भारत सरकार कुछ प्रदेशों के प्रदी पच्छपाद पूर्ण नीती अपनाती है यही मनोवृति है जिसमें एक प्रदेश को दूसरे प्रदेश के विरुद्ध भड़काया जाता है एक जाती को दूसरी जाती के विरुद्ध खड़ा किया जाता है एक धर्म को दूसरे धर्म के विरुद्ध खड़ा किया जाता है और एक भासा और दूसरी भासा वालों के बीच में भणकाओ पैदा करके लड़ाई पैदा की जाती है यही मनोवरत्ती है जिसको हमारे विरोधी दल के बहुत से लोग भणका कर पैदा करते हैं उनकी अपनी गलत नीटियों के कारण विशाल दृष्टी कोण नहीं होता है और वे ऐसे प्रशनों को उभार कर अपना स्वार्थ सिद्ध करते हैं इस पस्ट है ऐसे समस्त प्रशनों का परिडाम हमेशा बुरा होता है इसलिए मैं सभी राजनीतिक पार्टियों के नेताओं से अपील करना चाहूंगा कि जो प्रशन हमारे देश के सामने हैं और जिन पर हम सब को चिनता हो रही है तथा जिनका हल निकालने की हम कोशिश कर करते हैं उन तमाम प्रशनों के उपर हम धंडे दिल से विचार करें स्रीवाजपेई ने एक अच्छी बात कही उन्होंने कहा कि इन प्रशनों का हल सडकों पर नहीं होगा मैं भी उनसे इस बात में सहमत हूं कि इन प्रशनों का हल प्रजातांत्रिक धंग से ढूरने का प् अमें इनका हल प्रजातांत्रिक विवस्था के अंदर करना होगा, सडकों के उपर इन प्रश्णों का हल नहीं हो सकता है, राजस्थान के अंदर जो वकाल पड़ा हुआ है और लोग मर रहे हैं, उसकी तरफ चिंता नहीं हो रही है, अब राजस्थान में जो संकट है और इस तरह के जो दूसरे प्रश्णे हैं, उन पर हम लोग एक साथ बैठ कर गंभीरता से विचार करें और उनका हल तलाश करें, खाली इस तरह से आरोप लगाने से और उपदेश देने से काम नहीं चलेगा, इस देश के अंदर बंगाल में बाड से जनता पीडित हो रही थी, और उसको अनाज, कपड़ा और जीवन की रोज मर्रा की आवश्यक सामग्री भेजने की कोशिश हो रही थी, महोदे उस जमाने में रेलवे करमचारियों को भढ़का कर के हरताल करना और फल सुरूप एक ऐसी विवस्था पैदा करना जिसके कारण बंगाल के पीडित लोगों की सहायता न की जा सकी, की उचित कार्य था, लेकिन यह कार्य मेरे घर के भाईयों ने किया था, मेरा यह कहना है की केवल उपदेश्य काम नहीं चलता है, स्टॉप डिक्टेशन आपको कैसा लगा है, प्लीज कमेंट करके जरूब बताईएगा, तो मलते हैं फिर ने शुड़े मरता के लिए झाल कीवलों था, बखंधं, स्टॉ Sy य कमेरे जरूब डिक्टेश्च, जर रेकिन ने चलता है, यह खुब हो, झालつ लगगा थे पहाता है, जर रेकिछों घर बताईश्य कमें एंड़े कैसा लिए जरंशिएम देरी इस पजलिए कर दोम चलता है, जरी ओर कीशेश्य